हेलो एवरीवन, मेरा नाम है कपिल गोयल और आप लोग देख रहे हैं ninjaprep. और आज आप लोगों के लिए लाया हूं मैं बिल्कुल नई सीरीज़ जिसका नाम है solid state physics और जो कि यूज़फुल होने वाली है उन स्टूडेंट्स के लिए जो बीएससी कर रहे हैं और जिनके पास पीसीएम है, यानी कि bsc physics वालों के लिए बहुत ज़्यादा ये यूज़फुल है। साथ ही साथ जो लोग एमएससी में है और फिजिक्स जिनके पास सब्जेक्ट है मेन, तो उन लोगों के लिए भी ये जो सीरीज़ है यूज़फुल हो सकती है। तो आज का जो लेक्चर है इस सीरीज़ का पहला लेक्चर होने वाला है। इस सीरीज़ में और भी कई लेक्चर्स आएंगे। तो पहले लेक्चर में जो हम पढ़ेंगे वो हम पढ़ेंगे, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख भी रहा है कि सॉलिड्स क्या होते हैं, क्रिस्टलाइन सॉलिड और एमॉर्फस सॉलिड क्या होते हैं, उनमें क्या डिफरेंस होता है, लेटिस क्या होता है, plane lattice and space lattice क्या होते हैं, बेसिस क्या होते हैं और ट्रांसलेशन वेक्टर्स क्या होते हैं। एक बात और, यहाँ पर मैं जो भी मैं पढ़ाऊंगा उस चीज़ के नोट्स के लिए आप लोग जो भी स्क्रीन पर आपको टेलीग्राम चैनल दिख रहे हैं उनको फॉलो कर कर वहाँ से नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। बिल्कुल फ्री है, कोई उनके चार्ज नहीं है। तो वीडियो को कंटिन्यू करें उसके पहले यदि आप लोगों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। लाइक करने से हो सकता है आपके काम का नहीं हो, पर जिनके काम का है वहाँ तक ये वीडियो ज़रूर पहुँच जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए हुए। तो solid state physics में सबसे पहले तो हम ये बात कर लें कि व्हाट इज़ सॉलिड। हालांकि ये चीज़ यार हम बहुत बार पढ़ चुके हैं, आठवीं क्लास से पढ़ते आ रहे हैं कि सॉलिड क्या होता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर सिर्फ यही बताऊंगा आपको कि सॉलिड्स वो जिनकी जो शेप और साइज़ है वो डेफिनेट होते हैं, यानी कि उनका जो वॉल्यूम है वो फिक्स होता है, वो कंप्रेसिबल नहीं होते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, सॉलिड्स कहते हैं। और एक अच्छी सी केमिस्ट्री की भाषा में ऐसे ऐसे स्ट्रक्चर जिनके दोनों पॉइंट्स के बीच की, दो पॉइंट्स के बीच की डिस्टेंस हमेशा फिक्स रहती है। ये अगर दो पॉइंट्स हैं और इन दोनों पॉइंट्स के बीच की अगर मैं डिस्टेंस की बात करूं, ये डिस्टेंस हमेशा क्या रहे, फिक्स रहे, हमेशा ये डिस्टेंस जो है वो क्या रहे, फिक्स रहे, तो इसको हम क्या कहेंगे, सॉलिड कहेंगे। और दूसरी भाषा में अगर डेफिनेशन देनी हो तो और दूसरी भाषा में डेफिनेशन कैसे दे सकते हैं, उसके लिए आप ये बोल सकते हो कि अगर इन दोनों, इनके जो भी मॉलिक्यूल्स है, जो भी एटम्स है, इनके बीच में लगने वाला जो अट्रैक्शन फोर्स है वो रिपल्शन फोर्स से ज़्यादा हो, म्यूचुअल अट्रैक्शन फोर्स ज़्यादा हो, बहुत ज़्यादा हो, किससे, रिपल्शन फोर्स से। म्यूचुअल अट्रैक्शन फोर्स बहुत ज़्यादा हो, किससे, रिपल्शन फोर्स से, तो वो भी क्या कहलाते हैं, सॉलिड कहलाते हैं, ठीक है। इनकी मैं डेफिनेशन नहीं लिख रहा हूँ, मैंने आपको बोल दिया है कि नोट्स चाहिए उनको ये टेलीग्राम चैनल के लिंक दिए हुए हैं, वहाँ से डाउनलोड करके आप वो नोट्स आसानी से पढ़ सकते हो। मैं यहाँ पर आपको चीज़ें समझा रहा हूँ। अच्छा, मैं ये बात कर रहा हूँ कि दो पॉइंट्स के बीच, अब ये पॉइंट्स का मतलब यहाँ पर क्या है, पॉइंट्स का मतलब यहाँ पर है एटम्स और मॉलिक्यूल्स। यहाँ पर मेरा पॉइंट्स से क्या मतलब है, एटम्स और मॉलिक्यूल्स। हम ये मान के चलते हैं जो भी चीज़ें बनी हैं मिलकर, वो सारी की सारी चीज़ें एटम्स या मॉलिक्यूल्स से मिलकर बनी हैं। तो सॉलिड वो जिनमें दो एटम्स या मॉलिक्यूल्स के बीच की डिस्टेंस हमेशा क्या रहे, फिक्स रहे, उसको हम क्या कहेंगे, सॉलिड कहेंगे। या दूसरे शब्दों में जिन मैटर्स, भाई ये मैटर ही तो है, मैटर तीन तरह के होते हैं, एक सॉलिड हो गया, एक लिक्विड हो गया, गैस हो गया, हम बात कर रहे हैं सॉलिड की। तो ऐसे मैटर जिनमें एटम्स या मॉलिक्यूल्स के बीच में लगने वाला म्यूचुअल अट्रैक्शन फोर्स बहुत ज़्यादा हो, किसके कंपैरिजन में, उनके बीच में लगने वाले रिपल्शन फोर्स, उनके बीच में लगने वाले रिपल्शन फोर्स के कंपैरिजन में म्यूचुअल अट्रैक्शन फोर्स बहुत ज़्यादा हो तो उसको भी हम क्या कहते हैं, सॉलिड कहते हैं। और क्या खासियत हो गई भाई सॉलिड की, इनका जो साइज़ है, जो शेप है वो डेफिनेट रहेगा। मतलब क्या हुआ, मतलब हुआ कि कोई हथौड़ा है, इररेस्पेक्टिव टू कोई चेंज, यानी कि उसको कहीं आपने, मतलब हथौड़ा है लोहे का बना होगा तो पानी के टच में नहीं रखा और उसको कहीं बंद करके रख दिया तो उसकी साइज़ और शेप में कोई चेंज नहीं आने वाला। उसको साल दो साल तीन साल बाद भी उठा के देखोगे तो वैसा ही दिखेगा, इररेस्पेक्टिव टू आपने उसको कोई पानी वानी के कॉन्टैक्ट में नहीं लाया है। क्यों? नहीं तो उसमें जंग लगेगा और उससे जंग लगने से उसमें इरोजन हो सकते हैं। ठीक है, तो ये तो बात हो गई सॉलिड की। अब मेन कहानी पे आते हैं। जो सॉलिड है यहाँ पर, उन सॉलिड को हम दो तरह से बांटेंगे, एक होगा क्रिस्टलाइन सॉलिड और एक होगा amorphous solids. ठीक है, क्रिस्टलाइन सॉलिड या amorphous solids जो मुझे मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, इसको हम नॉन क्रिस्टलाइन सॉलिड भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? नॉन क्रिस्टलाइन सॉलिड। एक और इसकी डेफिनेशन हम लिख सकते हैं नॉन क्रिस्टलाइन सॉलिड। एक तो मैंने लिख दिया भाई क्या, क्रिस्टलाइन सॉलिड, हिंदी में बोलेंगे क्रिस्टल ठोस, और amorphous solids को अक्रिस्टलीय ठोस, है ना, जो हिंदी में हिंदी से पढ़ते हैं बीएससी उनके लिए ये। तो अब बात करते हैं हम क्रिस्टलाइन सॉलिड क्या होता है और नॉन क्रिस्टलाइन सॉलिड क्या होता है। इसके पहले जो हमने पढ़ा सॉलिड, वो होपफुली आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। कोई कोई कहीं नहीं पूछने वाला, किसी एग्जाम में तुमसे नहीं पूछेगा कि सॉलिड क्या होता है, एक दो नंबर में भी नहीं पूछेंगे। बात करते हैं क्रिस्टलाइन सॉलिड और amorphous solids क्या होता है। चलिए साहब, सबसे पहले हम बात कर रहे थे, कर लेते हैं क्रिस्टलाइन सॉलिड क्या होता है। क्रिस्टलाइन सॉलिड, देखो भाई, क्रिस्टलाइन सॉलिड में मैं पहले कुछ बनाता हूँ, है ना, अच्छा सा बनाता हूँ। ये मैंने बनाया, ये ऐसे बना दिया मैंने, देखो यहाँ पर ये बनाया और अब ये बना दिया ऐसा, और फिर इसको मैंने वापस रिपीट करा दिया ऐसे। देखो तो क्रिस्टलाइन सॉलिड का मतलब क्या होता है? क्रिस्टलाइन सॉलिड ऐसे सॉलिड्स होते हैं जिनमें एटम और मॉलिक्यूल्स, जिनमें एटम और मॉलिक्यूल्स एक पेरियोडिक का एक जो पेरियोडिक अरेंजमेंट होता है, जिनमें एटम्स या मॉलिक्यूल्स का एक पेरियोडिक अरेंजमेंट होता है, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि जैसे यहाँ पर आप डायग्राम देख रहे हो, ये चित्र देख रहे हो, इस चित्र में ये पैटर्न बना हुआ है, कोई ये पैटर्न बना हुआ है, यहाँ पर ये तीन लाइनें दिख रही हैं, एक लाइन के अंदर चार मॉलिक्यूल, फिर चार मॉलिक्यूल, फिर चार मॉलिक्यूल। अब ये पैटर्न एक टाइम के बाद फिर से रिपीट होता रहेगा। तो ये जो सॉलिड बना होगा ये कैसे बना होगा कि एक रेगुलर अरेंजमेंट होगा, एक रेगुलर अरेंजमेंट होगा आफ्टर ए टाइम, एक पीरियोडिक अरेंजमेंट होगा किसका, एटॉम्स और मॉलिक्यूल का। और ये एटॉम्स और मॉलिक्यूल का जो पीरियोडिक अरेंजमेंट होता चला जाएगा, तो ये पीरियोडिक अरेंजमेंट से मिलकर क्या बनाते जाएंगे, एक स्ट्रक्चर बनाते जाएंगे, स्ट्रक्चर, और उस स्ट्रक्चर को हम क्या नाम देंगे, क्रिस्टलाइन सॉलिड। ठीक है, क्रिस्टलाइन सॉलिड में मैंने क्या बोला, आप periodic, periodic ordered arrangement, ordered arrangement, arrangement of atoms, of atoms और मॉलिक्यूल्स, ऑफ एटम्स और molecules, periodic ordered arrangement of atoms और molecules is called, is called crystalline solid, is called crystalline solid. ठीक है, यहाँ पर जो इनका अरेंजमेंट हो रखा है वो ऑर्डर्ड है, एकदम ऑर्डर में लगे हुए हैं, लाइन से लगे हुए हैं, और एक पीरियड के बाद ये वापस से अपने आप को क्या करते जा रहे हैं, रिपीट करते जा रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं इसको पूरे को लूँ और इस पूरे को फिर वापस से उठाकर यहाँ पर लगा दूँ, ऐसे ये ब्लॉक में जितने यहाँ पर थे उतने ही वापस से जमा दूँ, तो ये क्या हो गया, ऑर्डर्ड और पीरियोडिक अरेंजमेंट हो गया। तो इस ऑर्डर और पीरियोडिक अरेंजमेंट को हमने क्या नाम दिया, क्रिस्टलाइन सॉलिड नाम दिया, यानी कि क्रिस्टलीय ठोस नाम दिया। ठीक है, यहाँ तक बात समझ में आ गई होगी। अब ये जो क्रिस्टलाइन सॉलिड है इसको हम दो पार्ट में बांटते हैं। एक होता है single crystal, single crystalline solid, और एक होता है पॉलीक्रिस्टलाइन। एक होता है सिंगल क्रिस्टलाइन और एक होता है पॉलीक्रिस्टलाइन। अभी यहाँ पर हम इसको थोड़ा ब्रीफ में थोड़ा मतलब डिटेल में ज़्यादा इसके अंदर नहीं जाएंगे हम, सिंगल क्रिस्टलाइन और पॉलीक्रिस्टलाइन के, बस थोड़ा ऊपर ऊपर से समझेंगे कि होते क्या है। जब जैसे जैसे ये सीरीज़ आगे बढ़ेगी, लेक्चर सीरीज़ आगे बढ़ेगी, तो वहाँ पर हम इसको फिर डिटेल में और पढ़ेंगे कि सिंगल क्रिस्टलाइन और पॉलीक्रिस्टलाइन एक्चुअल में क्या है। तो सबसे पहले मैं बात करूँ कि सिंगल क्रिस्टलाइन का मतलब क्या है। सिंगल क्रिस्टलाइन का मतलब क्या है कि देखो यहाँ पर मैंने वापस से ये अरेंजमेंट बनाया, ये मॉलिक्यूल्स का, ये मैंने एक मॉलिक्यूल्स का अरेंजमेंट लगाया। अगर थोरोली, थोरोली का मतलब पूरे क्रिस्टलाइन सॉलिड के लिए यही अरेंजमेंट फॉलो होता जाए, यही अरेंजमेंट आगे बढ़ता जाए, यही अरेंजमेंट आगे बढ़ने का मतलब जैसे यहाँ पर भी ये वापस से रिपीट कर गया ऐसे, यहाँ पर भी ये वापस रिपीट कर गया और ये फिर से रिपीट कर गया, यहाँ पर ये फिर से रिपीट कर गया, ये रिपीट कर गया, चार एक दो तीन चार एक दो तीन चार। तो इस तरह से लगातार एक ही पैटर्न बार बार क्या होता जाए, रिपीट होता जाए। एक ही पैटर्न, एक ही अरेंजमेंट पूरे क्रिस्टल सॉलिड में बार बार रिपीट हो रहा हो, तो ऐसा जो क्रिस्टलाइन सॉलिड है उसको हम क्या कहते हैं, सिंगल क्रिस्टलाइन सॉलिड। समझ में आया? मैंने बोला कि यदि एक ही अरेंजमेंट, एक ही पीरियोडिक ऑर्डर पूरे क्रिस्टलाइन सॉलिड के लिए बार बार रिपीट हो रहा हो, पूरे क्रिस्टलाइन सॉलिड के लिए बार बार रिपीट हो रहा हो, तो उसको हम क्या नाम देते हैं, सिंगल क्रिस्टलाइन बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो बना, ये कौन सा बना, सिंगल क्रिस्टलाइन बना। ठीक, फिर बात करते हैं पॉलीक्रिस्टलाइन की। तो पॉलीक्रिस्टलाइन का मतलब क्या होता है, वापस समझते हैं। तो अभी मैंने एक पीरियोडिक ऑर्डर लगा दिया, ऐसा एक ऑर्डर्ड अरेंजमेंट लगा दिया मैंने, वही वापस से चार का। ठीक है, यहाँ पर क्या था, ये चार का पैटर्न ही बार बार क्या कर रहा था, रिपीट कर रहा था। अब ये पॉलीक्रिस्टलाइन में क्या होगा, यहाँ पर ऑर्डर अरेंजमेंट तो होगा, पर वही जो एक फिक्स सिंगल जो अरेंजमेंट था बार बार रिपीट हो रहा था, यहाँ पर वो बार बार रिपीट नहीं होगा। हो सकता है कि यहाँ पर अब कुछ इस तरह से बन जाए, यहाँ पर जो रिपीटे रिपीटेशन है वो चार की जगह हो सकता है कि पाँच की हो जाए, वो चार की जगह हो सकता है किसकी हो जाए, पाँच की हो जाए। तो यहाँ पर ये इस तरह से रिपीट हो गया, ये इस तरह से हो जाए, या फिर कुछ ऐसे रिपीट हो जाए, ऐसे इस तरह से। तो रिपीटेशन तो यहाँ पर भी दिख रहा है, परंतु ये रिपीटेशन वही सिंगल अरेंजमेंट नहीं है जो पहले आपको लगातार दिख रहा था। यहाँ पर जो रिपीटेशन है, यहाँ पर जो ऑर्डर्ड अरेंजमेंट है वो अलग-अलग ग्रुप्स में है, और यहाँ पर एक सिंगल अरेंजमेंट ही थरोली यानी कि पूरे क्रिस्टल के अंदर रिपीट कर रहा था बार बार, तो उसको हमने नाम दिया था सिंगल क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर या सिंगल क्रिस्टलाइन सॉलिड। यहाँ पॉलीक्रिस्टलाइन के अंदर क्या हो रहा है कि अलग-अलग अरेंजमेंट्स जो है, जो इस क्रिस्टलाइन सॉलिड में ना बना है, ये क्रिस्टलाइन सॉलिड जो बना है वो अलग-अलग पीरियोडिक अरेंजमेंट से मिलकर बना हुआ है, तो इसको हम क्या नाम देंगे, पॉलीक्रिस्टलाइन सॉलिड नाम देंगे। ठीक है, अब यहाँ पर देखो ये एक अलग अरेंजमेंट है, ये एक अलग अरेंजमेंट है और ये अलग अरेंजमेंट है। तो इन अरेंजमेंट्स को जो लाइन अलग करेगी, इन अरेंजमेंट्स को, इन अरेंजमेंट्स जो अलग-अलग अरेंजमेंट्स हैं, इन अलग-अलग अरेंजमेंट्स को जो लाइन अलग करेंगी, जैसे ये लाइनें अलग कर रही है यहाँ से, तो इन लाइंस को हम क्या नाम देंगे, इन लाइंस को हम नाम देंगे ग्रेन बाउंड्री।
इन लाइंस को हम क्या नाम देंगे, ग्रेन बाउंड्री। और ये अलग-अलग अरेंजमेंट्स जो हैं इनको हम क्या नाम देंगे, ग्रेन्स। और ये जो अलग-अलग अरेंजमेंट्स हैं इनको हम क्या नाम देंगे, ग्रेन्स। और ये जो अलग-अलग बाउंड्री बन गई इनको हम क्या नाम देंगे, ग्रेन बाउंड्रीज। क्या नाम देंगे, ग्रेन बाउंड्रीज। तो समझ में आ गया यहाँ तक बात। तो अब ये बात आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी कि क्रिस्टलाइन सॉलिड क्या है, क्रिस्टलाइन सॉलिड कितने पार्ट में बना होता, कितने तरह का होता है। तो और भी इसके टाइप होता है, जैसे कि आपने ये टेंथ में, इलेवेंथ या इलेवेंथ में शायद पढ़ा होगा कि आपने पढ़ा होगा मेटालिक सॉलिड्स करके, कोवेलेंट्स है ना, आयोनिक, तो वो आगे चल के पढ़ेंगे जब हम कोवेलेंट बॉन्ड की बात करेंगे, क्रिस्टलाइन बॉन्डिंग की बात करेंगे, वहाँ पर पढ़ेंगे हम ये चीज़। तो फिलहाल के लिए तो क्रिस्टलाइन सॉलिड क्या हो गया, ऐसे सॉलिड्स जो जिसके अंदर एटम्स या मॉलिक्यूल्स का पीरियोडिक अरेंजमेंट होता है उसको हम क्या कहते हैं, क्रिस्टलाइन सॉलिड कहते हैं। दो तरह के ये होते हैं, एक होता है सिंगल क्रिस्टलाइन, एक होता है पॉलीक्रिस्टलाइन। सिंगल क्रिस्टलाइन का मतलब क्या हुआ, जहां पर एक ही जो पैटर्न है वो पूरे क्रिस्टलाइन सॉलिड में बार बार रिपीट कर रहा है, उसी को हम कहते हैं सिंगल क्रिस्टलाइन। पॉलीक्रिस्टलाइन का मतलब क्या हुआ, जहां पर अलग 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 ऑर्डर्ड अरेंजमेंट जो है उनसे मिलकर एक क्रिस्टलाइन सॉलिड बनता है, उसको हम क्या कहते हैं, पॉलीक्रिस्टलाइन कहते हैं। ठीक है, इन पॉलीक्रिस्टलाइन में जो अलग अलग ग्रुप्स बन रहे हैं, अलग अलग जो रिपीटेशंस वाले ग्रुप बन रहे हैं, उनको हमने नाम दिया ग्रेन्स। और वो बाउंड्री जो इन ग्रेन्स को अलग कर रही है उसको हमने नाम दिया क्या, ग्रेन बाउंड्रीज। ठीक है, तो यहाँ तक सभी को बात समझ में आ गई होगी। इसके आगे बढ़ें उसके पहले मैं आप लोगों से एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि यदि आप लोगों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए सब आगे बढ़ते हैं। अच्छा, फिर हम बात कर रहे हैं किसकी, इसकी प्रॉपर्टीज़ की बात कर लेते हैं। तो properties, properties of crystalline solid, crystalline solid, properties of crystalline solids. ठीक है, तो इसकी प्रॉपर्टीज़ क्या क्या होती है उसके बारे में बात कर लें। तो सबसे पहला तो प्रॉपर्टी क्या हो गई कि इसके अंदर जो एटम्स और मॉलिक्यूल्स है उसका जो अरेंजमेंट होता है वो पीरियोडिक होता है। ठीक है, तो arrangement, arrangement of atoms, arrangement of atoms और मॉलिक्यूल्स, और molecules are periodic, ordered periodic, ordered periodic. भाई ये है ना स्पेलिंग वगैरह थोड़ी उल्टी सीधी हो सकती है आगे पीछे, तो उसको लेके इतना बुरा मत मानना, चलती है इतनी चीज़ें। दूसरा क्या हो गया कि क्रिस्टलाइन टेम्परेचर के नीचे, किसके नीचे, क्रिस्टलाइन टेम्परेचर के नीचे ये जो है हमेशा किस में रहते हैं, स्टेबल स्टेट में रहते हैं। ठीक है, below the crystalline temperature, below the crystallization temperature, below the crystallization temperature, temperature they remain, they remain in stable state, they remain in stable state. अब कोई भी चीज़ स्टेबल स्टेट में कब होती है? जब उसके पास जो एनर्जी होती है वो कौन सी होती है? मिनिमम होती है। जब उसके पास हाईएस्ट एनर्जी होती है तो वो किसमें होती है? अनस्टेबल स्टेट में। और जब वो बीच की एनर्जी के केस में होता है तो वो न्यूट्रल एनर्जी में होता है, है ना। तो ये स्टेबल स्टेट में है, इसका मतलब इसके जो मॉलिक्यूल्स हैं, जो इसके पास जो एटम्स हैं, उनके पास जो एनर्जी है वो कौन सी है? मिनिमम। और वो कब है? जब वो क्रिस्टलाइन टेम्परेचर, क्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर जो है उसके नीचे है। फिर आगे बात करें, ये जो है ये एनआइसोट्रॉपिक होता है, ठीक है, एनआइसोट्रॉपिक, एनआइसोट्रॉपिक। अब एनआइसोट्रॉपिक का मतलब क्या होता है पहले वो समझ लेते हैं, एक मिनट रुको। एनआइसोट्रॉपिक, अब एनआइसोट्रॉपिक का मतलब क्या होता है साहब? एनआइसोट्रॉपिक का मतलब होता है ऐसे प्रॉपर्टीज़, किसी भी मैटर की ऐसी प्रॉपर्टी या ऐसा मैटर जिसके लिए अलग-अलग डायरेक्शन में जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो अलग-अलग हो, ठीक है। दो चीज़ें होती हैं, देखो दो चीज़ें हैं समझने की, एक होता है आइसोट्रॉपिक, सबसे पहले तो हम आइसोट्रॉपिक समझते हैं, फिर उससे एनआइसोट्रॉपिक समझ में आ जाएगा। तो आइसोट्रॉपिक का मतलब क्या होता है कि ऐसे मटेरियल्स, ऐसे मैटर जिनके लिए जो प्रॉपर्टीज़ है वो सभी डायरेक्शन में क्या हो, सेम हो, ठीक है। Properties, properties are same, same in each and every direction, each and every direction, properties are same in each and every direction, उसको हम क्या कहते हैं? आइसोट्रॉपिक। और ये है जो crystalline solids, ये क्या होता है? एनआइसोट्रॉपिक होता है, यानी कि इनके लिए जो प्रॉपर्टीज़ है वो सभी डायरेक्शन में सेम नहीं होती, सभी डायरेक्शन में जो प्रॉपर्टी है वो अलग-अलग होती है, ठीक है। Different properties, different properties in different direction, different properties in different direction, different direction, ठीक है। तो कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज हो गई? एक हो गया कि इनका जो अरेंजमेंट है वो पीरियोडिक होता है, फिर बिलो क्रिस्टलाइन टेम्परे-, क्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर के ये स्टेबल स्टेट में होते हैं, एनआइसोट्रॉपिक होते हैं। फिर क्या होता है, इनका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो शार्प मेल्टिंग पॉइंट होता है, sharp melting point, sharp melting point. Sharp melting point से मेरा क्या मतलब है? शार्प मेल्टिंग पॉइंट का मतलब है जिनकी जो रेंज है वो पाँच डिग्री सेंटीग्रेड से कम होती है। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास अगर मैं बात करूँ NaCl के लिए, तो उसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो है 801 डिग्री सेंटीग्रेड। तो 801 डिग्री सेंटीग्रेड है तो इसका टेम्परेचर में जो वेरिएशन आ सकता है वो 801 प्लस माइनस 5 डिग्री सेंटीग्रेड आ सकता है, ठीक है। तो ऐसे मैटर्स जिनका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो 5 डिग्री सेंटीग्रेड से कम की रेंज में वेरी कर सकता है, तो उसको हम कहते हैं शार्प मेल्टिंग पॉइंट। तो जितने भी क्रिस्टलाइन सॉलिड है उसका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो शार्प मेल्टिंग पॉइंट होता है। कौन सा होता है? शार्प मेल्टिंग पॉइंट, ठीक है। एक आ गया एनाइसोट्रॉपिक, एक हो गया शार्प मेल्टिंग पॉइंट, फिर एक आ गया जो स्टेबल स्टेट में रहता है, फिर उसके बाद क्या आ गया पीरियोडिक अरेंजमेंट होता है। एग्जाम्पल क्या क्या हो सकते हैं इसके? एग्जाम्पल हो सकते हैं इसके, जैसे कि एक एग्जाम्पल हो गया इसका डायमंड, बहुत अच्छा एग्जाम्पल है डायमंड, ठीक है। फिर क्या एग्जाम्पल हो गया इसका, और एग्जाम्पल NaCl हो गया। बहुत सारे एग्जाम्पल्स हो सकते हैं। तो मेनली जो हम यूज़ करते हैं, जो हम पढ़ते हैं, वो कौन कौन से हो गए? डायमंड और NaCl। फिर उसके बाद ये तो बात हो गई किसकी? क्रिस्टलाइन सॉलिड की। फिर हम बात करें किसकी? एमॉर्फस, amorphous solids, और इसको आप ऐसा भी बोल सकते हो कि non crystalline solids, amorphous solids और नॉन crystalline solids. तो क्रिस्टलाइन सॉलिड में हमने ये पढ़ा कि ऐसे सॉलिड्स जिसमें जो एटम्स और मॉलिक्यूल्स हैं उनका जो अरेंजमेंट है वो पीरियोडिक है और ऑर्डर्ड वे में है, तो उसको हम क्रिस्टलाइन सॉलिड बोल रहे हैं। और अगर इनका अरेंजमेंट ऑर्डर्ड नहीं है, पीरियोडिक नहीं है, तो उसको हम क्या बोलेंगे? नॉन क्रिस्टलाइन सॉलिड या एमॉर्फस सॉलिड। जैसे कि अगर मैं कुछ ऐसा बना दूँ, कुछ ऐसा मैंने सॉलिड बना दिया, अब यहाँ पे ऐसे भी घेर दिए ऐसे, फिर इसको ऐसे लगा दिया, फिर ऐसा हो गया, अब यहाँ ये चला गया। तो यहाँ पर जो मॉलिक्यूल्स है उनका अरेंजमेंट जो है वो रैंडम मैनर में है, रैंडमली किसी भी अपने हिसाब से सेट हुए हुए हैं, तो इसको हम क्या बोलते हैं? एमॉर्फस सॉलिड, ठीक है। तो एमॉर्फस सॉलिड क्या हो गए? Solids, solids in which, which atoms और मॉलिक्यूल्स, एटम्स और molecules, molecules are arranged randomly, are arranged randomly. Randomly का मतलब है कि प्रॉपर मैनर में अरेंज नहीं है, है ना। नॉट अरेंज, मैं लिख भी देता हूँ यहाँ पर, not arranged, not arranged in ordered and periodic manner और पीरियोडिक मैनर। तो उसको हम साहब क्या नाम देते हैं? उसको हम नाम देते हैं एमॉर्फस सॉलिड। इसके एग्जाम्पल क्या क्या हो सकते हैं? एग्जाम्पल की बात कर ले पहले। तो इसके एग्जाम्पल जो हो सकते हैं, एक हो सकता है वैक्स, एक हो सकता है ग्लास। तो ये जो एग्जाम्पल हो गए ये किसके हो गए? ये हो गए एमॉर्फस सॉलिड के। अब जिस तरह से हमने प्रॉपर्टीज़ पढ़ी किसकी? क्रिस्टलाइन सॉलिड की, उसी तरह से हम प्रॉपर्टीज़ पढ़ेंगे किसकी? एमॉर्फस सॉलिड की। तो amorphous solid, Properties of amorphous solid. तो amorphous सॉलिड की क्या क्या प्रॉपर्टी होगी? पहला तो भाई क्या होगा कि ये ऑर्डर्ड नहीं है, ठीक है। अच्छा, पहली प्रॉपर्टी ऑर्डर्ड नहीं है। दूसरा यहाँ पर क्या है, देखो यहाँ पर तुमने लिखा था ये एनआइसोट्रॉपिक है, जबकि जो ये है ये क्या होंगे, आइसोट्रॉपिक होंगे। आइसोट्रॉपिक का मतलब क्या हो गया, इनकी जो प्रॉपर्टीज होगी, जो भी फिजिकल प्रॉपर्टीज होगी वो सभी डायरेक्शन में क्या होगी, सेम होगी, ठीक है। Physical properties, physical properties are same, are same in every direction, in every direction, ठीक है साहब। दूसरा इसमें क्या हो गया, दूसरा इसमें आ जाएगा हमारे पास, यहाँ पर शार्प मेल्टिंग पॉइंट है, यहाँ पर क्या आएगा, regular melting point, melting point मतलब कि ये पाँच डिग्री की रेंज में नहीं होंगे। फिर तीसरा आएगा, जैसे कि ये क्रिस्टलाइन सॉलिड है, यहाँ पर आप एक चीज़ और लिख सकते हो कि ये जो है लॉन्ग रेंज में होते हैं, लॉन्ग रेंज सॉलिड्स, यानी कि इनके जो पीरियोडिक अरेंजमेंट्स हैं वो लॉन्ग रेंज तक जाते हैं, जबकि ये कौन से होते हैं, शॉर्ट रेंज, शॉर्ट रेंज। फिर ये जो है amorphous solids, इनको हम फेक सॉलिड्स, फेक सॉलिड्स और सूडो सॉलिड, सूडो सॉलिड ये भी कहते हैं, फेक सॉलिड और सूडो, सूडो सॉलिड भी कहते हैं। जबकि ये जो है इसको आप लिख सकते हो ट्रू सॉलिड, ट्रू सॉलिड। अब फेक सॉलिड और सूडो सॉलिड, इस बात का क्या मतलब हुआ? इस बात का मतलब ये हुआ, जैसे कि फॉर एग्जांपल आपके पास ये कोई आइसक्रीम का कप है, ठीक है, आइसक्रीम का कप है और इसके अंदर आपको दुकानदार ने बढ़िया सी आइसक्रीम सेट करके दे दी। तो ये फॉर अ टाइम बीइंग जो आइसक्रीम है ये सॉलिड के फॉर्म में रहेगी फॉर अ टाइम बीइंग, और जब टेम्परेचर में चेंज आएगा तो ये जो सॉलिड है ये अपनी शेप को क्या कर देगा, चेंज कर देगा। ये अपनी सॉलिड जो है ये अपनी शेप को क्या कर देगा, चेंज कर देगा, यानी कि लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो variation, with variation of temperature, with variation of temperature, with variation of temperature solid can change, can change into another matter, into another, another matter का मतलब क्या हो गया, ये लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा या फिर गैस में, मोस्ट प्रोबेबली किस में कन्वर्ट होगा, लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इसलिए हम इसको क्या नाम देते हैं, फेक सॉलिड नाम देते हैं या सूडो जो सॉलिड है वो नाम देते हैं। तो यहाँ पर हमने एग्जाम्पल भी देखा है कि वैक्स और ग्लास जो टाइम वेरिएशन के साथ ये अपनी जो प्रॉपर्टीज़ है, जो अपने जो ये सॉलिड है, जो एक अरेंजमेंट होता है, बंधे हुए होते हैं, उसको क्या कर देंगे, चेंज कर देंगे। तो ये जो है ये प्रॉपर्टीज़ होती हैं किसकी, amorphous सॉलिड की।
इसलिए जो फेक सॉलिड और सूडो सॉलिड लिखा है, इसलिए इसको एक और नाम दिया जाता है super cooled, super cooled solids, super cooled liquids नाम भी दिया जाता है इनको। क्या नाम दिया जाता है? सुपर कूल्ड लिक्विड्स नाम भी दिया जाता है। ठीक है, तो ये प्रॉपर्टीज़ हो गई किसकी? एमॉर्फस सॉलिड की। और इसके पहले हमने प्रॉपर्टीज़ पढ़ी किसकी? crystalline solids की। तो यहाँ हमारे पास अब क्लियर हो गया क्रिस्टलाइन सॉलिड क्या होता है। उसके पहले हमने ये पढ़ा कि सॉलिड्स क्या होते हैं। हम ये जो solid state physics पढ़ रहे हैं उसमें हम, मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, इस solid state physics जो हम पढ़ रहे हैं इसके अंदर हमें बेसिकली पढ़ना क्या है, फिजिकल प्रॉपर्टीज़ की स्टडी करनी है। Physical properties of solids, physical properties जैसे इसकी कंडक्टिविटी हो गई है ना, थर्मल कंडक्टिविटी हो गई, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी हो गई, इन चीज़ों को हमें स्टडी करना होता है। तो उसको हम क्या कहते हैं? Solid state physics कहते हैं। Solid state physics में हमें यही करना है, उसकी बेसिक बेसिक चीज़ें हम पहले पढ़ रहे हैं। तो होपफुली यहाँ तक तो जो चीज़ें हैं आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होंगी, और अगर नहीं हुई है तो कमेंट सेक्शन आप लोगों के लिए ओपन है कि क्या कुछ समझ में नहीं आया है, और कुछ समझ में भी आया है तो वो भी कमेंट करके बताओ कि हाँ सर हमें ये समझ में आया है, जिससे कि मुझे भी थोड़ा लगे कि मैं जो लेक्चर्स बना रहा हूँ उनका कुछ लोगों को फ़ायदा हो रहा है। अच्छा, आप किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं यहाँ से आपको उनकी बात कर लेते हैं। तो क्वेश्चंस जो आपको पूछे जा सकते हैं, जैसे कि एक क्वेश्चन बन गया कि what is the difference, what is the difference, difference between crystalline, crystalline solid and amorphous solid. एक मिनट रुकना, स्पेलिंग गलत लिख दिया। Amorphous सॉलिड, और इसकी जगह ये भी लिखा जा सकता है कि नॉन क्रिस्टलाइन सॉलिड। एक क्वेश्चन तो ये हो गया। दूसरा क्वेश्चन ये हो सकता है what are, what is crystalline solid, crystalline solid, what is crystalline solid, define with neat sketch and diagrams, neat sketches and diagrams. ये क्वेश्चन बन सकता है एक। तीसरा क्वेश्चन पूछ सकते हैं आपसे कि व्हाट इज एमॉर्फस और non crystalline solid, what is non crystalline solid, non crystalline solid. तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो आपसे पूछे जा सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ तक तो हमारी बात ये अच्छे से क्लियर हो गई है अब कि जो क्रिस्टलाइन सॉलिड है वो क्या है और एमॉर्फस सॉलिड या नॉन क्रिस्टलाइन सॉलिड है वो क्या है। आगे बात करते हैं हम लैटिस की। तो लैटिस की हम बात करें उसके पहले एक शब्द आएगा क्रिस्टलोग्राफी। क्या आएगा? क्रिस्टलोग्राफी। उसको हम डिस्कस कर ले थोड़ा। क्रिस्टलोग्राफी, तो क्रिस्टलोग्राफी को हम डिस्कस करें तो क्रिस्टलोग्राफी का मतलब क्या हो गया? अब ये जो भी हम बात कर रहे हैं, ये चाहे क्रिस्टलाइन सॉलिड हुआ चाहे एमॉर्फस सॉलिड हुआ, मैं कह रहा हूँ कि ये जो है यहाँ पर दोनों ही केस में क्या आ रहे हैं, एटम्स आ रहे हैं या मॉलिक्यूल्स आ रहे हैं। तो अब हमें इनकी स्टडी करनी है। अब हम एटम्स और मॉलिक्यूल्स को तो पकड़ के ला नहीं सकते, तो स्टडी करने के लिए हमें इनकी कोई ज्योमेट्रिकल शेप माननी पड़ेगी। तो वो ज्योमेट्रिकल शेप जो हम मानते हैं, ठीक है, crystalline solids की, amorphous solids की स्टडी करने के लिए जो हम ज्योमेट्रिकल शेप मानते हैं, ज्योमेट्रिकल शेप मान के इनकी हम स्टडी करते हैं, तो स्टडी ऑफ crystalline solids और science of study of crystalline solids, है ना, उसको हम क्या कहते हैं, क्रिस्टलोग्राफी कहते हैं। इस क्रिस्टलोग्राफी के अंदर हम इसकी एक ज्योमेट्रिकल शेप मान लेंगे कि ये जो सॉलिड्स है ये ऐसे इतने इतने पॉइंट्स से मिलकर बना होगा, उसका अरेंजमेंट जो होगा वो पॉइंट्स के फॉर्म में होगा, तो उसको हम क्या नाम देते हैं, क्रिस्टलोग्राफी। तो क्रिस्टलोग्राफी का मतलब क्या हो गया, क्रिस्टलोग्राफी वो साइंस है जिसके अंदर crystalline solids और नॉन crystalline solids की जो स्टडी की जाती है उसको हम क्या नाम देते हैं, क्रिस्टलोग्राफी। और इस क्रिस्टलोग्राफी के लिए हम एक ज्योमेट्रिक शेप मान के चलते हैं, हम ये मान के चलते हैं कि ये जो एटम्स हैं और मॉलिक्यूल्स हैं उसके स्थान पर, उसके इस जगह कोई पॉइंट्स होंगे जिससे मिलकर ये बना होगा, ठीक है। तो इस क्रिस्टलोग्राफी में कुछ बेसिक जो टर्मिनोलॉजीज बोल लो या बेसिक चीज़ें बोल लो जो आती हैं, जो आप लोगों को पता होना चाहिए। जैसे, जैसा कि सबसे पहली जो चीज़ आती है वो आती है लैटिस। लैटिस को आप हिंदी में बोल सकते हो जालक। क्या बोल सकते हो, जालक बोलते हैं। तो अब जैसा कि मैंने कहा आपको कि ये जो क्रिस्टलोग्राफी है, यानी कि जो crystalline solids हैं, नॉन crystalline solids हैं, इनकी स्टडी करने के लिए हमें इनकी एक ज्योमेट्रिकल शेप कॉन्फ़िगरेशन माननी पड़ती है। उस ज्योमेट्रिकल कॉन्फ़िगरेशन में हम ये मान के चलते हैं कि ये पॉइंट्स से मिलकर बने हैं और उन पॉइंट्स का जो अरेंजमेंट है वो पीरियोडिक और ऑर्डर्ड मैनर में है, वो पीरियोडिक और ऑर्डर्ड मैनर में है। तो ऐसे पॉइंट्स ऑर्डर्ड जो एक पीरियोडिक अरेंजमेंट हो और जिनका, जिनका एक ऑर्डर्ड और पीरियोडिक अरेंजमेंट हो, तो उन पॉइंट्स को हम क्या नाम देते हैं, लैटिस नाम देते हैं, ठीक है। तो points, points which are arranged, which are arranged, arranged in order, order and in periodic manner, and in periodic manner, periodic manner is known as, is known as lattice.
फिर बता दूं, हम जो ये crystalline solids है, ये क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर्स हैं, इनको पढ़ने के लिए हम इनका एक ज्योमेट्रिकल शेप, ज्योमेट्रिकल कॉन्फ़िगरेशन मान के चलते हैं। उसके अंदर हम ये मान के चलते हैं कि ये जो स्ट्रक्चर है, ये जो सॉलिड्स हैं, ये एटम्स और मॉलिक्यूल के जगह पर किससे मिलकर बने हैं, पॉइंट्स के अरेंजमेंट से मिलकर बने हैं। और इन पॉइंट्स को हम क्या नाम देते हैं, लैटिस नाम देते हैं। ठीक है, क्या नाम देते हैं, लैटिस। अब ये लैटिस जो है ये तीन तरह के होते हैं। एक होता है लीनियर, एक होता है प्लेनर और एक होता है कौन सा, स्पैटियल या स्पेस लैटिस। सबसे पहले लीनियर की बात करूं तो जब पॉइंट्स इस तरह से अरेंज हो कि एक ही लाइन पर, एक ही लाइन पर उनका लगातार ऑर्डर लगता जाए और उनका रिपीटेशन होता जाए, एक ही लाइन के अलोंग उनका ऑर्डर लगता जाए और इनफाइनाइट टाइम्स तक क्या होता जाए, रिपीटेशन होता जाए, तो उसको हम क्या कहते हैं, लीनियर लैटिस कहते हैं। जब जो पॉइंट्स हैं वो एक ही लाइन पर हो और उनका लगातार रिपीटेशन हो रहा हो इनफाइनाइट टाइम्स तक, तो उसको हम क्या नाम देते हैं, लीनियर लैटिस नाम देते हैं। तो लीनियर लैटिस जो होगा वो एक डायरेक्शन में चलेगा, या तो वो वही एक्स या वही वाई या वही जेड, यदि हम जो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम लेके चल रहे हैं। प्लेनर लैटिस का मतलब क्या हो गया, यानी आप प्लेन की बात कर रहे हो, जैसे कि ऐसे मैंने कोई अरेंजमेंट लगा दिया, ऐसे ऐसा अरेंजमेंट लगा दिया मैंने, ठीक है। तो इस अरेंजमेंट में आप देख रहे हो कि एक डायरेक्शन तो ये हो गई और एक डायरेक्शन ये हो गई ऐसे। तो जब जो लैटिस है वो एक प्लेन में अरेंज्ड हो, जो उनका रिपीटेशन हो रहा हो, जो उनका ऑर्डर सेट है वो एक प्लेन के अलोंग हो, वो एक प्लेन में सेट हुए हो, तो उस लैटिस को हम क्या नाम देते हैं, प्लेन लैटिस नाम देते हैं। और यदि इसको बाहर की तरफ निकाल दूँ या अंदर की तरफ निकाल दूँ तो ये थ्री डायमेंशनल हो गया। तो जब लैटिस का अरेंजमेंट, जो पॉइंट्स हैं उनका अरेंजमेंट थ्री डी स्पेस में infinitely, infinite times ordered way में अरेंज्ड हो, जब पॉइंट्स, जब पॉइंट्स थ्री डी स्पेस में, थ्री डी स्पेस अगर मैं दिखाना चाहूँ तो कुछ इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से, एक मिनट, ये कुछ मैंने दिखाने की कोशिश की है, शायद बना भी है। तो अगर जो पॉइंट्स है उनका अरेंजमेंट थ्री डायमेंशन में ऑर्डर्ड वे में हो, पीरियोडिक मैनर में हो, इनफाइनाइट टाइम्स तक, तो उसको हम क्या नाम देते हैं, स्पेस लैटिस नाम देते हैं। तो स्पेस लैटिस में क्या हो गया, थ्री डी में पॉइंट्स का अरेंजमेंट हो गया, इनफाइनाइट टाइम्स, टाइम्स तक वो पीरियोडिक ऑर्डर रिपीट हो रहा है, तो उसको हमने ना बोला स्पेस लैटिस। प्लेनर लैटिस में क्या हुआ, टू डी के अंदर, और लीनियर लैटिस का मतलब क्या हुआ, वन डी के अंदर। मतलब जो पॉइंट्स हैं वो एक ही लाइन में अरेंज होते जा रहे हैं और इनफाइनाइट टाइम्स तक अरेंज हो रहे हैं, तो उसको हमने नाम दिया लीनियर लैटिस, रेखीय जालक। प्लेनर यानी कि समतलीय जालक का मतलब क्या हुआ, जब जो पॉइंट्स है वो टू डायमेंशन के अंदर, टू डायमेंशन के अंदर अरेंज हो रहे हैं और इनफाइनाइट टाइम्स तक अपने आप को रिपीट कर रहे हैं, तो उसको हमने बोला प्लेनर लैटिस। और स्पेस लैटिस का मतलब क्या हुआ, जब जो पॉइंट्स हैं वो थ्री डायमेंशन में अरेंज हो रहे हैं और रिपीट हो रहे हैं तो उसको हमने क्या बोला, स्पेस लैटिस। अच्छा, स्पेस लैटिस या लैटिस से रिलेटेड एक खास बात और बताऊं मैं आपको। हमने कोई एक एग्जाम्पल लिया ये लैटिस का, ठीक है, ऐसा मैंने एग्जाम्पल बना दिया, यहाँ पर फिर मैंने इस तरह से लगाया, फिर से मैंने ऐसा बनाया और फिर से मैंने इस तरह से शो किया इसको। तो लैटिस के अंदर जितने भी पॉइंट्स हैं, मान लो ये कोई पॉइंट है और लेट सपोज ये पॉइंट कोई है ओ, ये कोई पॉइंट है ओ, और इस पॉइंट को अगर मैं यहाँ खड़ा होकर देखूँ, यहाँ मैं खड़ा हो जाऊँ और यहाँ खड़ा होकर देखूँ, तो इस पॉइंट को अगर मैं यहाँ से देख रहा हूँ, यहाँ से मेरा डायरेक्शन ऑफ व्यू है, तो मेरे को ये पॉइंट आइडेंटिकल लगना चाहिए यहाँ से भी, और अगर मैं यहाँ खड़ा होकर भी देखूँ तब भी मेरे को ये पॉइंट क्या लगना चाहिए, आइडेंटिकल लगना चाहिए, आइडेंटिकल लगना चाहिए ये वाला पॉइंट। इसी तरह से अगर मैं इस पॉइंट को देखूं तो ये पॉइंट हमेशा क्या रहना चाहिए, आइडेंटिकल। यहाँ से देखूं तो भी आइडेंटिकल और यहाँ से देखूं तो भी आइडेंटिकल होना चाहिए। तो लैटिस के अंदर जितने भी पॉइंट रहते हैं वो अपनी सराउंडिंग से हमेशा क्या रहता है, आइडेंटिकल रहते हैं। अपनी सराउंडिंग से हमेशा क्या रहता है, आइडेंटिकल रहता है। फॉर एग्जाम्पल देखो ये वाला पॉइंट देखो, यहाँ पर, यहाँ पर इसके सराउंडिंग में क्या है, एक दो तीन चार पाँच, इसी तरह से यहाँ पर ये पॉइंट देखो, तो ये अपनी सराउंडिंग से हमेशा क्या आएंगे, आइडेंटिकल बने रहेंगे। ये अपनी सराउंडिंग से हमेशा क्या रहेंगे, आइडेंटिकल रहेंगे। तो ऐसे जो पॉइंट्स हैं उनको हम क्या नाम देते हैं, लैटिस पॉइंट्स। या आप इसको ऐसे भी समझ लो कि यहाँ पर कोई पॉइंट पकड़ लो, आप एक फिक्स पॉइंट पकड़ लो और उस पॉइंट को कहीं से भी देखो, उस पूरे लैटिस के अंदर कहीं से भी किसी भी पॉइंट के ऊपर बैठ के देखो, तो उसका जो ओरिएंटेशन है या वो जो आपको नज़र आना चाहिए वो हमेशा आइडेंटिकल नज़र आना चाहिए with respect to its surrounding. उसकी सराउंडिंग के रेस्पेक्ट में वो हमेशा आपको उसकी जो सराउंडिंग है वो आइडेंटिकल नज़र आनी चाहिए। तो ऐसे जो पॉइंट्स हैं उनको हम क्या नाम देते हैं, लैटिस पॉइंट नाम देते हैं। ठीक है, ऐसे पॉइंट्स को हम क्या नाम देते हैं, लैटिस पॉइंट नाम देते हैं। फिर लैटिस के बाद एक शब्द आता है बेसिस। कौन सा शब्द आता है, बेसिस। तो बेसिस का मतलब क्या हुआ, बेसिस का मतलब होता है, अभी ये जो लैटिस है ये पॉइंट से मिलकर बने हुए हैं। बेसिस का मतलब क्या होगा कि lattice point, lattice points along with atoms और molecules, along with atoms और molecules, molecules in arranged manner, in arranged manner, in arranged manner is called, is called basis. Arranged manner is called basis. अब इस बात का क्या मतलब हुआ? इस बात का मतलब हुआ अभी तो हमने इनको ज्योमेट्रिकल कॉन्फ़िगरेशन में क्या माना हुआ था, पॉइंट माना हुआ था। अब हमें क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर या सॉलिड बनाना है तो वो मॉलिक्यूल या एटम्स के बिना संभव होगा नहीं। तो अब हम क्या करेंगे, इन लैटिस पॉइंट्स पर एटम्स या मॉलिक्यूल्स ले जाकर बिठा देंगे। लेट सपोज ये रेड कलर वाला जो है ये मॉलिक्यूल हो गया, ये मॉलिक्यूल या एटम हो गया। तो अब हमने यहाँ पर क्या बिठा दिए, एटम्स या मॉलिक्यूल्स बिठा दिए इनके साथ, ठीक है। तो अब ये जो लैटिस पॉइंट्स थे इनके साथ एटम्स और मॉलिक्यूल बिठा दिए, क्योंकि जो लैटिस पॉइंट्स हैं वो खुद ही एक प्रॉपर अरेंजमेंट में लगे होते हैं, है ना, प्रॉपर अरेंजमेंट में लगे होते हैं। तो ये जो एटम्स और मॉलिक्यूल्स आए ये भी किस में आए, एक प्रॉपर अरेंजमेंट में लगे हुए हैं। तो इसको हमने क्या नाम दे दिया, इसको हमने बेसिस नाम दे दिया। अब ये जो चीज़ है ये क्या कहलाएगी, बेसिस। क्या कहलाएगी, बेसिस। और यदि इस बेसिस का, बेसिस को हम रेगुलरली अरेंज करते जाएं थ्री डायमेंशन के अंदर, तो ये मिलकर क्या बना देगी, क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर। यदि इस बेसिस को थ्री डायमेंशन के अंदर हम अरेंज करते जाएं तो ये क्या बना देगी, स्ट्रक्चर। तो इसका मतलब जो क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर हुआ, इसका मतलब जो क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर हुआ, क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर जो हुआ वो दो चीज़ों से मिलकर बन रहा है। वो दो चीज़ें कौन कौन सी हैं, एक तो है लैटिस प्लस एक क्या हो गया, बेसिस। तो लैटिस और बेसिस से मिलकर क्या बन गया, क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर। लैटिस शुरुआत में उसने उसकी ज्योमेट्रिकल शेप या ज्योमेट्रिकल कॉन्फ़िगरेशन बनाया, जिसके अंदर लैटिस वो पॉइंट कहलाया जिसको, जिस जो अपनी सराउंडिंग के रेस्पेक्ट में हमेशा क्या है, आइडेंटिकल है, यानी कि उसको किसी भी पॉइंट से देख लो, कहीं से भी जाके देखो, वो हमेशा आपको एक जैसा नज़र आएगा। उसके चारों तरफ की जो पॉइंट्स हैं वो हमेशा एक जैसे नज़र आएंगे। उन पॉइंट्स के साथ आपने एटम्स और मॉलिक्यूल्स को बिठा दिया तो उसको आपने क्या कहा, बेसिस। और बेसिस को यदि थ्री डायमेंशन में आप रीअरेंज करते जाओ, बार बार पीरियोडिक ऑर्डर बनाते जाओ, तो उसको आप क्या नाम दोगे, क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर। ठीक है, तो होपफुली यहाँ तक जितना मैंने आपको पढ़ाया है वो बहुत अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। और फिर भी अगर नहीं आया है, क्या समझ में नहीं आया है, तो वो आप कमेंट में कर, कमेंट करके बता सकते हैं। और समझ में आया है, कितना समझ में आया है, बहुत अच्छा समझ में आया है, तो वो भी आप प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। अभी इस लेक्चर में ट्रांसलेशन वेक्टर्स रह गया, उसको मैं नेक्स्ट लेक्चर में लूँगा। ऑलरेडी बहुत लंबा हो गया है लेक्चर। तो होपफुली ये जो लेक्चर है आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होगा और बहुत आपके जो एग्ज़ाम है उसके लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होने वाला है। तो एक नेक्स्ट और नए लेक्चर।